नमस्कार दोस्तों सोगत है आज की इस वीडियो में और आज की इस वीडियो में हम भात करने वाले हैं इंडिया की बहुती सांदार बहुती फीमस कॉमर्सिल वहकल महिंद्रा बोलिरो पीकप यह 1.3 टन है इसकी सारी डीटेल सारी फीचर्स इसमें क्या-क्या बदलाव किये पाइब करेंगे और सारी डीटेल सारी जानने के लिए पहले में इसके वीरेंट के बारे मता देता हूं तिये 1.3 टन है इसमें आपको 1.3 टन पावर श्टेरिंग और साधा श्टेरिंग और सीबीसिक आपसा मिल जाता है इसके उपर वाला जो माटल है आपको 1.7 टन उसमें आपको CBC और नान इसके और पावर श्टेरिंग उसमें रहता ही रहता है आपको लेना ही पड़ता है और उसमें दोनों ही वरिंट में आपको 4x4 का आपसन मिल जाता है तो इसमें वह है इसका बीसिक्स एंजन लोगि पहले से जाता पावर्फुल है और पहले से जाता है इसमें आपको पहले 68 बीयेचप वाला इंजन मिलता है इंजन दा पावर्फुल M2Di CR टर्बो चार्ट इनलाइंट फोर क्रश्रेंटा डीजल इंजन लेकिन अब इसमें आपको 76 होर्सपार वाला डीजल इंजन में जिएगा जो कि काफी जाता पावर तो दोस्तों यह है इसका M2DICR इनलाइन फोर्स रन टार्बो चार्ग डीजल इंजन जो कि 76 होर्स पॉर्स जनरेट करता है और 200 न्यूटन मीटर टॉर्क काफी पावर्फूल है पहले से काफी पावर्फूल काफी स्मूथ है इसकी माइलज की बात करें तो यह आपको हाइवे पे 14-16 का हिवर्स देदेगा और सिटी में आपको 10-12 का आराम से देदेगा यहाँ पे आप देख सकते हो कि एमरान की बैट्टी दीगिए इसके फ्यूल इसके फ्याइन देख रहा है यहां पर इंजक्टर आप देख रहा है कफी गल्हा यहांपेश्य काइप इसके प्रूर्फूल लुक कि बात करें तो यहां पे आपको हाइले जयन हàiलाइट रिखनी जोग्या प्रूंदाल ही आप है यह बंपर ये काफी स्अल depends थैं काफी मजबूत जाए इसके साइड प्रफाइल लूक की बात के बाप काफी सांदर साइड़ लूक है इसके जो देंखबाडी दोस्तो यह है साधे आट फुट की देक बोड़ी मिलते हैं इसमें आपको साड़े 8 फूट की डेक बोड़ी मिलती है टोटल लेंथ इसकी जो है 5.2 मीटर है और डेक बोड़ी की जो लेंथ है वो साड़े 8 फूट है बाकी यहां पर आप देख सकते फोटस्टेप आपको एक नया ग्राफिक मिल जाता है कूल मिल मिल जाएंगे यह इसका यही जो काफी reflected है यह जो है रिफ्लेक हो जाता है यहां कितरा इक ता यहां पर यहांULảं आपको disc brake और यह बेर आपको drum brake मिलते हैं यहां पर दोस्तों फ्रंट suspension की बात करें तिसमें आपको 5 leaf spring suspension मिलते हैं विच सोक absorber के साथ और वहीं आपको 7 leaf spring suspension मिल जाते हैं विच सोक absorber के साथ जो 1.7 10 है उसमें आपको यहां पर 9 leaf spring spring suspension मिलते हैं जिसे आप पाटा भीकाते हैं जिसमें आपको 7 ही मिलता है और ऐसा है कुछ इसका side profile look काफी सांदर look है मैं इसका full view देता हूँ काफी बढ़िया look देता है इसी है और इसकी मैं rear profile look की बात करूँ तो यहां पर आप देख सकते हैं इसका rear profile look है पीछे side का यहां पर एक महिंद्रा का पीछे आ जाता है तो आपको यह sense करेगा रिविस गाड़ी को reuse करते समय और आप आसानी से इसे reuse करते पाएंगे पायर कर पर मेंगे तो यहां पर एक आप मिल जाता है तो यह जो है काफी बढ़िया राता है लगक्यों नुक्ये पर और यहां पर आपको टेल लाइट मिल ज जबते हैं यह है कुछ इसका अंदर का अधाय फिर इसकी हाइट है अधिक बोडी की अगर्व जाड़े पांच फूट इसकी डेक बोडी की वीड़ थे साड़े आठ फूट इसकी डेक बोडी की लिंद थे बाकि यह इसका एक्जॉस्ट नोट टेल पाइप यहां पर है महिंदरा आप बोलिघ पीक अप पार स्टेरिंग यहां पर ड्राफिक मिल जाएगी यहां पर इंडिकेटर भग रदीए चल्देस की इंटेर में देखते हैं महिंदरा इन इसमें काफी सारे बदलाव किये गए हैं वह हम देखते हैं लिए इसका डॉर पैनल यहां पर द यहां पे हैं पर यहांदब्रेक मिल जाता यह इसके पाइडल से यह इसकी सीट्स है यह काफी बढ़िये शीट्स जुन आपको बिलती है अब जेक खते हो, काफी बढ़ी है इसने आपको सीट से मिलती है, तो भी थेटर के साथ, उस साइड दो पैसेंजर बैट सकते हैं, लेकिन सेंगल हेटर से मिलता है, यहाँ पे, केबिन मेग वहाँ पे लाइट दीगी यह इसका कुछ रूफ, काफी सांदार सीट से मिलती है, कि पाफिन सांदार डाइस बात करूग तो काफी सांदार डाइस बात कर предлаг वे at मिलते हैं यह गाड़ी आपको व नगिलाएगी मिलती ती когда you're at सब्सक्राइब कर देख लेते हैं तो काफी बड़िया फीट फीनिस दिया गया है यहां पर डैस बोड आप देख सकते हो काफी सांदार दिख रहा है है और इस तरह का है पूरा फुल बूड डिश बोड का यहां पर एसवेंट से मिल जाते हैं आपको फिनिस में और कुछ यह इसका रीजन के बटन यहां पर दिये गये यह इसका हेडलाइट के लेफलर उपन नीचे करने के लिए कुछ इस तरह की मिलती है आपको सिंपल की मिलती है लाइट के कंच्रोल्स इस तरह आपको मिलते हैं वाइपर के कंच्रोल्स यह इसका है डिजिट्ल इंट्रिम che व Давайте आपको मिलता है वहिए आपको भलोलो में में मिलेगा अब यहाँ फिशन एक वाइप इनफसारे सारे इंफोर्मेशन वो कर रहा है बागे इस साइड आपको मिल जाता है एक हजार लाइट का बटन यह इसके AC वेंट्स है और अभी में AC चला के देख लेता हूं कितना इसका पावर है कूलेंट पावर और यह है इसके AC के बटन्स यहां पर आपको AC का आपसन मिलता है हीटर का आपसन नहीं दिया गया है एक पॉइंट हो सकती है और यहां पर आप देख सकते हो कि ब्लोवर दिख़ार आप काफी यह है और कुललेंट अच्छा नहीं पर इसका ग्लोव वाक्स दिया गया है यहां से आपक काफी सारी जानकारिया है है यह ले सकते हैं यह बुक मेने वन्मक भाइब से हैं यहां पर आप देख सकते हैं मैटिंग हो आए रहा है टूर किर्ट्स इसके अंदर आते हैं और ईसका ओगनाटी मिर्ट को डावएड्स यह इसका आई एर्व्यम जो सब्कुछ मिलता बाक्या यह सीट्स है सीट बेल्स आपको यहां तो दिये गए हैं दोनों पैसेंगर और डाइबर के लिए यहां पर आपको मिल जाता है एक फाइब स्पीड मेनो ट्रांस्मिशन जी त्रिवर्स यहां पर आपको मिल जाता है टोल्य वोट का चार्डिंग सोकेट 12 बोल्ट का कि ऐसा है कुछ इसका इंटेरियर बागी इसकी इंटेरियर के लिए आप जाक आते हो कामेड में बताईएगा साथ यह वीडियो गर अच्छी लगी तो वीडियो जरूं लाइक कर दीजिएगा दोस्तों अब आज बारी आती इसकी प्राइस की तो मैं आपको इसकी प्राइस पूले डीटेल में बताता हूँ तो दोस्तों जो इसकी एक सूरूम कोष्ट है वो आठ लाग दस जार तीन सो पंचानबे रुपए है और जो इसको आठ वे आप में लगेगा वो तेई सेजार नवसो शपन रुपए लेगा एंसुरेंस में आपको पाहिती जार रुपए देने पढ़ते हैं आक्सिडेंट पेमेंट है दोस्तों वो है एक लाग तीजार सास्तो एक्टारीस रुपए और एमाई अगर आप करते हो तो महीं फाइब एयर के लिए तो इसमा आपको आठ लाग दोस्तों चौंसर रुपए प्रतिमा देने पढ़ेंगे पांच चाल के लिए फाइब एयर के लिए और य आपको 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 मिल जाए तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी एक और नई वीडियो के साथ अब तक के लिए नमस्कार रिवार इस पारकिंग सेंसर काम कर रहा है वह आपको आपको दिखाए तो जैसे कोई अब जएक्ट आएगा यहां पे आपको इंडिकेट करेगा अभी देखने है क्या है वहाँ पर आप देख रहे हैं अभी अब्जेक्ट हो है कम से कम एक खीट है दिवाल यहाँ पर आपको सेंस्टी करेंगा बताएगा पर इस पाको सेंसर एक बनिया फीचर चेह है करता है